Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत वेलकम है और आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट के लिए जिनका एग्ज़ाम फरवरी में होने वाला है। इस क्लास में हम 27 और 28 तारीख में Ctet Science पेपर में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए वो सारे के सारे कवर करेंगे, पूरा एनालिसिस देखेंगे 27 और 28 जनवरी का। तो जिनके एग्ज़ाम आगे हैं उनके लिए ये एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बहुत सारे आ रहे हैं, चार ऑप्शन आएँगे, आपको पहचानना होगा कौन सा गलत है कौन सा सही है। तो बच्चों ने कुछ जिस तरह से बताए हैं वही मैं आपको बता रही हूँ। देखिए, बच्चों ने बताया कि एक इस तरह की स्टेटमेंट थी कि मैग्नीशियम जो है वो रिएक्ट करता है एयर के साथ, हम पढ़ते हैं। देखिए, इंग्लिश में मैं हिंदी में सब कुछ बोल दूंगी तो कोई इश्यू नहीं आएगा। मैग्नीशियम जो है वो रिएक्ट करता है हवा के साथ, एयर के साथ, और हमने पढ़ा है थ्योरी में, नोट्स में बहुत बार मैंने आपको बताया है कि जब हम मैग्नीशियम की रिएक्शन एयर के साथ कराते हैं, वहाँ पे आग लगती है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, जो है बेसिकली यहाँ पर किसकी बात हो रही है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसकी रिएक्शन होती है, तो ये बनाता है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या बनाता है? मैग्नीशियम का ऑक्साइड बनाता है, जो कि पाउडर की फॉर्म में होता है, राख की फॉर्म में होता है। फर्दर ये जो मैग्नीशियम ऑक्साइड है, जब इसकी रिएक्शन पानी के साथ करी गई, मतलब एच टू ओ के साथ करी जाती है, तो हमने पढ़ा है क्या बनता है आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो है वो फॉर्म करता है। और यही मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो यहाँ पर बना, यही आपका क्या कहलाता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहलाता है। तो ये लिटमस पेपर को कैसा कर देगा, लिटमस पत्र को कैसा कर देगा। देखिए, जो मैग्नीशियम है ये आपका क्या है, ये आपका मेटल है, ये आपका धातु है। और आपको पता होना चाहिए जो मेटल होते हैं, जो धातु होते हैं, उनके जो ऑक्साइड्स होते हैं वो क्या होते हैं, वो बेसिक नेचर के होते हैं, वो क्षारीय प्रवृत्ति के होते हैं। और जो क्षार है, जो बेस है, वो क्या करता है, वो आपका लाल पत्र को नीला कर देता है। तो लिटमस पेपर जो है यहाँ पर वो रेड टू ब्लू में जो है वो बदल जाएगा। कुछ इस तरह की रिएक्शन थी जो एनसीईआरटी में हमने करी है। उसके अलावा देखिए, इस तरह की रिएक्शन से भी क्वेश्चन था, या एक ही स्टेटमेंट में रहा हो, ये जैसे भी था, मतलब ये था 27 तारीख में। एफ ई क्या होता है आपका, आयरन होता है, लोहा होता है। एफ ई की रिएक्शन जब किससे कराई गई, कॉपर सल्फेट से कराई गई, C U S O four copper sulphate. और याद रखेंगे ये ब्लू कलर का होता है तो इसे हम नीला थोथा भी बोलते हैं, ठीक है। तो जब इसकी रिएक्शन आयरन से हुई, एफ ई से हुई, तो यहाँ पर ये विस्थापन अभिक्रिया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वाला क्वेश्चन हो गया है, क्योंकि यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट हो जाएगी, क्योंकि जो सॉल्यूशन में पड़ा मेटल है, सॉल्यूशन में पड़ा जो धातु है, विलयन में पड़ा जो धातु है जैसे कॉपर, वो इस सिंगल धातु से, इस सिंगल मेटल से कम रिएक्टिव है। इसी वजह से जब ये सिंगल मेटल ज़्यादा रिएक्टिव है, ज़्यादा अभिक्रियाशील है ये सिंगल मेटल, तो यहाँ पर रिएक्शन हो जाएगी। और रिएक्शन होने के बाद क्या होगा, कॉपर आपका अलग निकल जाएगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा आपका आयरन सल्फेट जो है वो फॉर्म हो जाएगा, जैसा कि आप रिएक्शन में देख सकते हैं।
आयरन की रिएक्शन कॉपर सल्फेट से कराई जो कि नीले रंग का होता है, तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, विस्थापन अभिक्रिया जो है वो यहाँ पर हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो सिंगल मेटल है वो सॉल्यूशन में पड़े मेटल से ज़्यादा रिएक्टिव है, जो सिंगल धातु है वो ज़्यादा क्या है आपका अभिक्रियाशील है। तो ये रिएक्शन यहाँ पर फॉर्म होगी, कॉपर बाहर निकल जाएगा और जो आयरन सल्फेट है वो यहाँ पर फॉर्म हो जाएगा। और कलर जो अभी ब्लू था, नीला होता था, वो चेंज होकर अब यहाँ पर क्या हो जाता है, ग्रीन कलर जो है यहाँ पर फॉर्म हो जाता है। तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, विस्थापन अभिक्रिया है, तो याद रखेंगे यहाँ से भी कोई क्वेश्चन था आपका या स्टेटमेंट में ये चीज़ दी हुई थी, तो ये बात यहाँ पर सही है। अब देखिए इस तरह से भी था स्टेटमेंट में शायद कि टर्मरिक जो होती है वो येलो रहती है किसी सॉल्यूशन में, तो वो येलो उसी सॉल्यूशन में रहेगी जो कैसा होगा, जो एसिडिक होगा, जो सॉल्यूशन आपका, जो विलयन आपका अम्लीय होगा। और लाल रंग आपका किस में देती है, जो सॉल्यूशन, जो विलयन आपका कैसा होगा, जो क्षारीय होगा, बेसिक होगा। तो ये सिंपल सा याद रखना है। टर्मरिक जो है, हल्दी जो है वो आपके एक सूचक इंडिकेटर की तरह काम करती है, जो एसिड में, जो अम्ल में क्या होती है उसी कलर में रहती है, लेकिन बेस जो होते हैं, जो क्षार होते हैं, उनमें वो लाल कलर जो है वहाँ पर शो करती है। तो इस तरह का क्वेश्चन था। एक सोलर सिस्टम में मून के बेसिस पर चार ऑप्शन देकर आपका स्टेटमेंट पूछा गया था कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। तो सोलर सिस्टम से जो है आपके क्वेश्चन जो है बन रहे हैं। मैं यहाँ पर न्यू मून के बारे में बता देती हूँ। यहाँ से बच्चों ने बताया कि न्यू मून से कोई स्टेटमेंट था। तो देखिए जो न्यू मून होता है, जिसे हम अमावस्या भी बोलते हैं, जिसमें हमें चाँद दिखाई नहीं देता, तो ये जो न्यू मून है ये कब होता है, जब मून, जो मून है, चंद्रमा है, वो आ जाता है बीच में किसके, पृथ्वी और सन के। याद रखेंगे अर्थ और सन के बीच में क्या होता है, आपका मून होता है। इस, इस जब ऐसी सिचुएशन होती है तो क्या होता है, the side of the moon that is in shadow faces earth. तो जो जिस, जैसे मून है पूरा, तो जो शेडो वाला हिस्सा है वो अर्थ की तरफ दिखाई देता है और जो दूसरा हिस्सा है वो दिखाई नहीं देता। जब खाली शेडो वाला हिस्सा ही दिखाई देता है तो पूरी छाया मतलब पूरा छुपा हुआ रहेगा, तो उस केस में हमें मून जो है वो वहाँ पर दिखाई नहीं देता। तो ये न्यू मून की सिचुएशन होती है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन स्टेटमेंट में आपसे पूछ लेगा कि हमें मून की, चंद्रमा की हमें हमेशा एक ही सतह क्यों दिखाई देती है। वो भी हमें इसलिए दिखाई देती है क्योंकि जो चंद्रमा होता है, मून होता है, उसका जो खुद पर अपने एक्सिस पर घूर्णन करना होता है और जितना वो पृथ्वी के, पृथ्वी का चक्कर लगाने में जो पूरा अपना रिवॉल्यूशन करता है, अपना खुद का घूर्णन करने का समय, मून का खुद का अपने एक्सिस पर घूर्णन करने का समय, रोटेशन करने का समय और मून का पृथ्वी का चक्कर लगाने का समय जिसे हम रिवॉल्यूशन बोलते हैं, वो दोनों सेम होते हैं, जिसकी वजह से हमें सेम साइड ऑफ मून जो है वो दिखाई पड़ती है। उसके बाद देखिए जो अगला क्वेश्चन था वो आपका यहाँ पर बताया गया फिजिकल और केमिकल चेंज से क्वेश्चन जो है वो हर शिफ्ट में आ रहा है। कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं अभी मैं आगे भी दिखा दूँगी। तो भौतिक और रासायनिक परिवर्तन से क्वेश्चन था। देखिए एक क्वेश्चन बच्चों ने बताया कुछ मैच द फॉलोइंग में कर कर आपका विषाणु, तो याद रखेंगे विषाणु जनित रोग जो है <clears throat> वो मैंने बताए हैं इन्फ्लुएंजा, चिकन पॉक्स, आपका पोलियो, ये सारे विषाणु हैं, वायरस वाले हैं। और ये जो बैक्टीरिया वाले होते हैं, जीवाणु वाले हो गए, उसमें आपका टाइफाइड, कॉलरा, ये सब क्या होते हैं, ये जीवाणु जनित रोग होते हैं। फंगाई, कवक, इसमें ईस्ट आपका उदाहरण आ जाता है। मुझे एग्जैक्ट बच्चों ने नहीं बताया क्या मैच द फॉलोइंग में थे, बट आप ध्यान रखेंगे इस तरह का क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। और मैंने बता भी दिया है कि बैक्टीरिया वायरस से, विषाणु जीवाणु से क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में बनेगा। देखिए इसके बाद स्टूडेंट्स ने बताया कुछ इस तरह का एक क्वेश्चन भी था कि glucose formed in photosynthesis soon get converted into starch. मैंने एक स्टेटमेंट लिखा है कि कुछ इस आधार पर एक क्वेश्चन जो है आपका एग्जाम में आया था। देखिए आपको पता है फोटोसिंथेसिस होता है, जिसे हम हिंदी में प्रकाश संश्लेषण बोलते हैं। ये प्रक्रिया होती है सन की प्रेजेंस में। पत्तियाँ जो होती हैं वो क्या करती हैं, वो खाना बनाने का काम करती हैं, तभी हम उन्हें किचन जो है पूरे पौधे का बोलते हैं, पत्तियों को। अब होता क्या है, जब ये पूरा प्रोसेस होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी जो है वो रिएक्शन करते हैं, वहाँ पर एक रिएक्शन होती है और क्या फॉर्म होता है आपका ग्लूकोज जो है वो फॉर्म होता है, जो कि आपका एक क्या होता है कार्बोहाइड्रेट का ही एक फॉर्म होता है। वहाँ पर बनता है C six H twelve O six. ये जो ग्लूकोज है, ये जो शुगर है, कार्बोहाइड्रेट है, ये यहाँ पर फॉर्म होती है जब हमारी फोटोसिंथेसिस की प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया होती है। अब देखिए जो ग्लूकोज होता है ना, ये सॉल्यूबल फॉर्म में होता है, तो ये स्टोर नहीं हो सकता। तो ये पत्तियाँ स्टोर करने के लिए उस ग्लूकोज को किसमें कन्वर्ट कर देती हैं, उसको स्टार्च में कन्वर्ट कर देती हैं, मंड में कन्वर्ट कर देती हैं, जो कि आपका इनसॉल्यूबल होता है, वो आपका फिर क्या होता है, स्टोर हो जाता है पत्तियों के अंदर। तो पूछा जाए पत्तियों में क्या स्टोर होता है, तो पत्तियों में स्टार्च जो है, मंड जो है वो स्टोर होता है, और फिर ये स्टार्च बाद में जाके फिर से ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। तो याद रखेंगे पूरा इस तरह से प्रोसेस होता है। जब फोटोसिंथेसिस होती है तो वहाँ से रिएक्शन के बाद आपका ग्लूकोज जो कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है, शुगर जो है वहाँ पर बनती है C six H twelve O six, और वो फिर बाद में आपकी किस में कन्वर्ट होती है, वो आपकी मंड में, स्टार्च में जो है वो कन्वर्ट हो जाती है। ये जो ग्लूकोज होता है वो सॉल्यूबल होता है, ये इनसॉल्यूबल होता है, इसी वजह से वो आपकी स्टार्च में कन्वर्ट होती है। तो ये मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन ये बना था कि एयर कंटेन मास, हवा में भार है, तो ये आप बच्चों को कैसे बताएंगे। तो ये जो बैलून वाला एग्जाम्पल है, मैंने बताया था कि ये आपका याद रखेंगे एनसीईआरटी में भी दिया है। तो देखिए एयर कंटेन मास, हवा में जो है वो भार है। जब आप गुब्बारे को फुलाएंगे तो आप देखिए यहाँ पर ये वाला ऑप्शन ही सही होगा, बैलून को फुलाकर दिखाना। जब आप बच्चों को बैलून फुलाकर दिखाएंगे तो वो क्या होगा, आप जैसे उसको छोड़ेंगे तो बैलून ज़मीन पर गिर जाएगा, क्योंकि हवा में क्यों नहीं रहा, क्योंकि बैलून के अंदर क्या आ गई है, हवा आ गई है, और हवा उसमें क्या है, मास है। तो हम उस एग्जाम्पल से बच्चे को समझा पाएंगे कि एयर कंटेन मास, एयर जो होती है उसमें मास होता है, उसका एक जो भार है वो वहाँ पर होता है। बॉयल कर कर ये नहीं होगा, बैलून में बैलून को बॉटल पर लगाकर नहीं, बैलून को फुलाकर। उस केस में हम बच्चों को समझा पाएंगे कि एयर में क्या है, एयर में मास होता है, क्योंकि जब आप उसको छोड़ेंगे तो वो नीचे बैठ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो आपने एयर उसके अंदर भरी है उसमें मास है, जिसकी वजह से बैलून जो है वो नीचे बैठ जाएगा।
तो यहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में बना था। उसके बाद देखिए लार्जेस्ट ग्लैंड से क्वेश्चन बना था, वो पीछे भी एनालिसिस में समझाया था। लीवर जो होता है, यकृत जो होता है, वो आपकी सबसे बड़ी ग्रंथि है। ग्लैंड को हिंदी में ग्रंथि बोलते हैं। तो ये सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, ग्रंथि होती है लीवर, जिसे हम हिंदी में यकृत बोलते हैं। ये सीक्रेट करता है, ये स्रावित करता है क्या, बाइल जूस, जिसे हम हिंदी में पित्तरस बोलते हैं। कुछ इस तरह का क्वेश्चन था। डायबिटीज़ जो होती है वो आपकी पैनक्रियाज अग्नाशय से रिलेटेड होती है। जो हमारे कंट्रोल करता है हार्मोन को, वो क्या होता है, वो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है हमारा पीयूष ग्रंथि, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, पीयूष ग्रंथि होती है। वो बहुत सारे हार्मोन का सीक्रेशन कंट्रोल करती है, जैसे एड्रेनल हो गया आपका, ओवरीज हो गई, तो वो जो हार्मोन सीक्रेट करते हैं एड्रेनल ग्लैंड, ओवरी, तो ये सारे हार्मोन कब सीक्रेट होंगे, थायराइड ग्लैंड, ये कौन कब हार्मोन कब निकलेंगे, इनको कंट्रोल कौन करता है, हमारे मस्तिष्क में जो ग्लैंड होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, पीयूष ग्रंथि जो होती है वो कंट्रोल करती है। तो यहाँ से भी कोई क्वेश्चन जो था मैच the following की फॉर्म में शायद ये बना था। उसके बाद रिएक्टिविटी सीरीज से, जैसे आपने ये देखा ये वाला क्वेश्चन, ये रिएक्टिविटी सीरीज का ही क्वेश्चन हो गया। विस्थापन अभिक्रिया से बेसिकली जो क्वेश्चन है वो आपका बनता है। उसके अलावा जो क्वेश्चन बना है वो फूड प्रिजर्वेटिव से, खाद्य परिरक्षक से आपका क्वेश्चन बना है। तो देखिए ये चारों के चारों आपके फूड प्रिजर्वेटिव ही होंगे। Sodium benzoate, salt, sugar, vinegar. Salt आपका नमक हो गया, शुगर चीनी, विनेगर आपका सिरका हो गया। ये सारे के सारे खाद्य परिरक्षक होते हैं। इनका प्रयोग करा जाता है खाने को लंबे समय तक स्टोर करने के लिए। देखिए मैंने हिंदी में भी सब अच्छे से समझाया तो कोई इशू मुझे लगता नहीं अब आएगा इनको पूरा समझने में। <clears throat> उसके बाद देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से भी बना था, ये क्वेश्चन शायद प्रीवियस ईयर से ही बना है और मुझे पूरा याद आ रहा है, मैंने कभी क्वेश्चनों में ही समझाया है। ग्रेविटेशनल फोर्स, जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो स्ट्रॉन्ग फोर्स होती है नहीं। देखिए गुरुत्वा, ये ऑप्शन में ये क्वेश्चन ऐसे आया होगा, ये पहले भी रिपीट होता है हुआ क्वेश्चन है। आपको चार फोर्स देगा ऑप्शन में, एक ग्रेविटेशनल फोर्स देगा, एक न्यूक्लियस फोर्स देगा। अच्छा ये ऑप्शन में ये कथन बनाकर क्वेश्चन बना था आपका। कैसा क्वेश्चन बना था, कथन बनाकर चार कथन दिए थे, आपको देखना था कौन सा कथन जो है यहाँ पर गलत है या सही है। तो याद रखेंगे ग्रेविटेशनल फोर्स जो होती है ना वो सबसे वीक फोर्स होती है, सबसे कमज़ोर फोर्स होती है, और जो न्यूक्लियस फोर्स होती है ना वो सबसे स्ट्रॉन्ग फोर्स होती है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ग्रेविटेशनल गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो स्ट्रॉन्ग फोर्स नहीं होता, तो ये कथन तो गलत हो गया। ये वीक फोर्स होती है, ये कमज़ोर बल होता है। न्यूक्लियस फोर्स जो होती है वो वीक फोर्स होती है, तो ये भी गलत है। जो न्यूक्लियस फोर्स होती है याद रखेंगे वो स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स होती है, सबसे मजबूत जो बल होता है वो न्यूक्लियर फोर्स का ही होता है, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। तो ये दोनों कथन यहाँ पर हमारे गलत हो गए। फिर एक कथन इस तरह से भी था, तो मतलब चार कथनों में यही देखना होगा कौन सा कथन सही था। तो शुरू के तो दोनों कथन गलत हो गए, क्योंकि मैंने बता दिया जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो स्ट्रॉन्ग नहीं होती, वो तो वीक होती है, और न्यूक्लियस फोर्स वीक नहीं होती, वो स्ट्रॉन्ग होती है। फिर एक तीसरा कुछ स्टेटमेंट ऐसे था, if there is a force then कोई ना कोई बॉडी वर्क ऑन इट। देखिए ये क्वेश्चन <clears throat> में बच्चे ने जो ये बताया है ये कुछ समझ में नहीं आया मेरे को एक्चुअली में। अगर फोर्स होती है तो कोई ना कोई ऑब्जेक्ट तो होगा। देखिए ऑब्जेक्ट बॉडी को बोल रहा है कि कैसा ऑप्शन था मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, बट याद रखेंगे आप, मैं यहाँ पर थोड़ा सा समझा देती हूँ अपने अकॉर्डिंग।
जब भी बल हम लगाते हैं तो कोई ना कोई वस्तु पर तो लगाएँगे, तो वस्तु होनी तो ज़रूरी है, लेकिन जो फोर्स लगती है उससे कार्य हो, वर्क हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। जैसे एक बॉक्स रखा है, आप इस पर फोर्स लगा रहे हैं, बल लगा रहे हैं, लेकिन ये बॉक्स हिल ही नहीं रहा, तो इस केस में यहाँ पर कोई भी वर्क उसमें नहीं हुआ होगा, वर्क डन आपका ज़ीरो भी हो सकता है। एक तो ये केस हो जाएगा। एक या याद रखेंगे, जब आप बल ऐसे, आप खिसकाने की कोशिश ऐसे कर रहे हैं और जो बल लग रहा है वो परपेंडिकुलर लग रहा है, है ना, और डिस्प्लेसमेंट देखिए ऐसे एक ऑब्जेक्ट है जिस पर बल तो आप परपेंडिकुलर लगा रहे हैं और वो खिसक इस तरह से रहा है, सीधा खिसक रहा है, तो एंगल बन गया 90 डिग्री का। इस केस में भी आपका जो वर्क डन होता है वो ज़ीरो होता है। एफ एस कॉस थीटा वाले फॉर्मूले में कॉस थीटा की 90 की वैल्यू ज़ीरो होती है। तो याद रखेंगे या तो वर्क आपका ज़ीरो कब होगा, जब वस्तु रखी आप बल लगा रहे हैं उस पर लेकिन वो हिल ही नहीं रही है, और एक तब वो केस होगा जब वस्तु क्या हो रहा है आपकी सीधी जा रही है लेकिन बल आप उस पर परपेंडिकुलर लगा रहे हैं, तो इस केस में फोर्स तो आपका परपेंडिकुलर लग रहा है और जो डिस्प्लेसमेंट है, विस्थापन हो रहा है, वो इधर डायरेक्शन में हो रहा है, तो बीच में एंगल कितना बन जाता है, 90 डिग्री का बन जाता है। और इस केस में भी जो आपका वर्क डन होता है, कार्य होता है, वो आपका ज़ीरो होता है। ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट आपको समझा दिए हैं, आगे कभी इस तरह का क्वेश्चन कोई बने। फिर एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बना था कि ice float on water then why solid wax not float on liquid wax. जैसे देखिए आइस आपने देखा होगा पानी की <clears throat> सॉलिड फॉर्म ही होता है, आइस तो जो होती है, बर्फ़ जो होती है वो पानी में तैरती है, लेकिन जो मोम होता है, सॉलिड मोम, जो सॉलिड मोम होता है वो पानी के जो मोम है उसमें फ्लोट नहीं करता। तो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था, इसमें ये बताना था कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत है, और ऑप्शन में दे रखा था डेंसिटी वाला कॉन्सेप्ट। तो याद रखेंगे बिल्कुल डेंसिटी, घनत्व का कॉन्सेप्ट यहाँ पर है। जो आइस होती है, जो बर्फ़ होती है, उसकी डेंसिटी कम होती है, घनत्व कम होता है, इसलिए वो पानी में तैरती है। लेकिन अगर मैं सॉलिड वैक्स की बात करूँ तो उसका घनत्व जो होता है, डेंसिटी जो होता है, वो लिक्विड वैक्स से ज़्यादा होता है, जिस वजह से वो पानी में फ्लोट नहीं करती। तो ये जो क्वेश्चन में दिया है स्टेटमेंट ये सही है, और इसके पीछे का जो रीज़न है वो डेंसिटी वाला रीज़न है, घनत्व वाला रीज़न है कि जिसका घनत्व कम है तो वो पानी में तैरेगा और जिसका घनत्व दूसरी वस्तु से डेंसिटी ज़्यादा होगी वो पानी में डूब जाएगी। या मतलब अगर ये लिक्विड वैक्स है तो ये यहाँ पर इसकी डेंसिटी जो है इस सॉलिड वैक्स से <clears throat> ये जो मोम है इससे यहाँ पर सॉलिड वैक्स की जो घनत्व है वो ज़्यादा है, जिसी वजह से क्या हुआ ये सॉलिड वैक्स जो है फ्लोट नहीं करेगा, तैरेगा नहीं, ये डूब जाएगा लिक्विड वैक्स में। तो इस तरह का क्वेश्चन था। उसके अलावा इस तरह का क्वेश्चन भी स्टेटमेंट बेस्ड आधारित आपका क्वेश्चन था। <clears throat> यहाँ पर सेलेक्ट करना था कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो आपका कौन सा कथन यहाँ पर सही है। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, गोल्गी, ये सारे के सारे न्यूक्लियस मेम्ब्रेन में होते हैं, ये बात यहाँ पर गलत है। देखिए जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है ये पावर हाउस कहलाती है आपकी सेल की, क्योंकि यहाँ पर ये खाने की जो खाना है उसको एनर्जी में कन्वर्ट करती है, जो फर्दर सेल जो होते हैं आपकी कोशिका जो होती है वो यूज़ करती है। तो ये पावर हाउस होता है और ये सब के सब आपके साइटोप्लाज्म में ही होते हैं, ठीक है, कोशिकीय द्रव जो होता है उसी में होते हैं। तो ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर नहीं होते, याद रखेंगे। तो ये तो गलत हो गया यहाँ पर। ये जो राइबोसोम्स होते हैं ये आपके जो है प्रोटीन के सिंथेसाइज में जो है मदद करते हैं और ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर चिपके हुए होते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। और ये जो गोल्गी अपैरेटस होता है ये ट्रांसपोर्टेशन का काम करती है, जैसे प्रोटीन का ट्रांसपोर्टेशन करना होता है फर्दर आगे को, तो ये पैकेजिंग करती है और उसका ट्रांसपोर्टेशन में मदद करती है। ये जो गोल्गी अपैरेटस होता है आपके सेल के अंदर, ये सेल के कुछ कंपोनेंट हैं, कोशिका के कुछ घटक हैं जो उसमें पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, ये प्रोटीन का सिंथेसाइज करता है, डीएनए में भी होता है प्रोटीन का सिंथेसाइज, गोल्गी अपैरेटस। तो ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर नहीं होते। न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के अंदर केंद्रक होता है, उसके अंदर क्रोमोसोम होते हैं, जीन होते हैं, ये सब देखने को मिलते हैं, तो ये गलत कथन होगा। Mitochondria is jelly like in nuclear membrane, नहीं, ये जेली लाइक नहीं होता न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में। जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, कोशिकीय झिल्ली जो होती है, उसके अंदर कोशि जो न्यूक्लियर न्यूक्लियर न्यूक्लियोप्लाज्म, जो न्यूक्लियोप्लाज्म होता है वो जेली लाइक होता है, माइटोकॉन्ड्रिया उसके अंदर नहीं होती है, तो ये भी यहाँ पर गलत हो जाएगा। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पोरस होती है, ये बात यहाँ पर सही है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होती है, देखिए ये इसके अंदर केंद्रक होता है, केंद्रक का ऐसे देखिए समझिए ये केंद्रक है, अब मैं यहाँ पर आपको <clears throat> सही से समझा देते हैं। ये देखिए जैसे आपका केंद्रक है, तो ये एक लेयर सी होती है बाहर की तरफ, इसे ही हम न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। ये डबल लेयर होती है, इसमें छिद्र होते हैं, ये पोरस होती है, याद रखेंगे ताकि चीज़ें अंदर बाहर जा सकें, तो ये पोरस होती है। तो ये वाली पॉइंट जो है यहाँ पर सही हो जाएगा कि न्यूक्लियस मेम्ब्रेन पोरस होती है। तो इस तरह का एक क्वेश्चन था आपका सेल से, तो याद रखेंगे कोशिका वाले चैप्टर से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद एक क्वेश्चन, ये यूनिट बेस्ड क्वेश्चन था, इसमें चार, चार ऑप्शन दिए थे और चारों के आगे यूनिट लिखे थे और हमको सही यूनिट जो है वो बतानी थी। देखिए फ्रीक्वेंसी जो आवृत्ति जिसको हम हिंदी में बोलते हैं उसको डेसिबल से रिप्रेजेंट करा जाता है, नहीं उसको हर्ट्ज से रिप्रेजेंट करा जाता है। जो फ्रीक्वेंसी का मात्रक होता है, जो ऐसा यूनिट होता है वो हर्ट्ज होता है, ना कि डेसिबल। ये जो डेसिबल होता है ये तो आपका लाउडनेस, जो प्रबलता होती है उसका मात्रक होता है। उसके बाद एम्पलीट्यूड का मात्रक हर्ट्ज होता है, नहीं ये भी गलत होगा। एम्पलीट्यूड जो आयाम है उसका मात्रक हर्ट्ज नहीं होता, उसको हम मीटर में, क्योंकि ऊपर नीचे की हाइट जो होती है वो मीटर में डिस्टेंस को मेजर करते हैं वहाँ पर, तो उसका ऐसा ही मात्रक मीटर होगा। तो यहाँ पर जो सही होगा ना, ये थर्ड वाला सही होगा कि one hertz is equal to one oscillation upon second. यही तो फॉर्मूला मैंने पढ़ाया था आपको फ्रीक्वेंसी का, आवृत्ति का, वो क्या होती है, दोलन बटे समय, ऑसिलेशन अपॉन टाइम। तो एक, एक, एक फ्रीक्वेंसी, एक हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या है, एक ऑसिलेशन एक सेकंड में, ठीक है। तो वो वाला पॉइंट यहाँ पर ये वाला ठीक हो जाएगा। तो इस तरह से एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में बना। उसके बाद नंबर ऑफ इमेज <clears throat> जो है वहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं कि आपको दो प्लेन मिरर देगा कि उनके बीच में नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है, दो प्लेन मिरर हैं उनके बीच में नब्बे डिग्री का कोण है और उसके बीच में कोई अगर ऑब्जेक्ट रखा है तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे, कितनी इमेज बनेंगी, ये हमको यहाँ पर बताना है। तो फॉर्मूला मैंने आपको बताया है, उस केस में 360 बाय जो एंगल हमको क्वेश्चन में दिया होता है उससे उसको हम डिवाइड करते हैं। जब आप इसको कट करेंगे तो ये फोर यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। जब भी इवन आता है तो उस केस में हम उसको वन से माइनस करके मतलब थ्री, तो कितनी नंबर ऑफ इमेज यहाँ पर बने, कितने प्रतिबिंब बनेंगे, वो तीन प्रतिबिंब आपके बनेंगे। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, इस तरह का क्वेश्चन आगे भी आपको मिलेगा। फॉर्मूला सिंपल होता है, 360 बाय एंगल जो क्वेश्चन में दिया है, और अगर वो ऑड आता है तो सिंपल एज इट इज़ छोड़ देंगे, लेकिन अगर वो इवन आया है तो उस केस में आप माइनस वन कर देंगे। तो नंबर ऑफ इमेज जो है वहाँ पर कितनी फॉर्म हुई, कितने प्रतिबिंब बने, वो आपके तीन प्रतिबिंब जो हैं वहाँ पर बने। ये सारे क्वेश्चन वो थे जो सत्ताईस में बने थे। अब वो क्वेश्चन देखते हैं जो आपके अट्ठाईस जनवरी में बने। अट्ठाईस जनवरी में आपका इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ फ्रिक्शन, घर्षण का आपको जो था आवृत्ति क्रम में जो है उनको लगाना था। तो देखिए सबसे कम घर्षण आपको पता है रोलिंग में ही होता है, लोटनी घर्षण में होता है। उसके बाद आपका स्लाइडिंग सर्पी घर्षण आ जाता है, और सबसे ज़्यादा घर्षण जो होता है वो आपका स्टैटिक घर्षण में होता है, स्थित स्थैतिक घर्षण में होता है। तो ये आपका पूरा एक ऑर्डर पूछा गया था कि सबसे कम ये, फिर उससे ज़्यादा ये, और सबसे ज़्यादा घर्षण इसमें हो जाएगा। ये सही ऑर्डर है, याद भी रखेंगे कि रोलिंग फ्रिक्शन जिसको हिंदी में लोटनी बोलते हैं उसमें घर्षण फ्रिक्शन सबसे कम होता है, फिर स्लाइडिंग में और सबसे ज़्यादा स्टैटिक में। फिर एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर मैच द फ्लोइंग में ये था, अब जैसे विटामिन बी से बेरी बेरी होता है, विटामिन सी से आपका स्कर्वी होता है, ग्वाइटर जो होता है वो आयोडीन डेफिशिएंसी होता है, इस तरह का मैचिंग करके एक क्वेश्चन था। देखिए उसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ से मैच द फॉलोइंग करके बना था आपका एडेप्टेशन वाले चैप्टर से कि जो पोलर बियर होते हैं उसके क्या फीचर होते हैं, उसके कर्व पॉ होते हैं, हम पढ़ते हैं कि उसके लॉन्ग और कर्व जो है वो उसका जो पॉ होता है वो कर्व होता है, और पंजे जो होते हैं वो आपके <clears throat> बहुत ही शार्प होते हैं, जो पोलर बियर होता है जो आपका बर्फ़ में रहता है। उसके बाद जो एलिफेंट होता है, हाथी होता है, उसके मॉडिफाइड टीथ जो होते हैं वो आपके टस्क में बदल जाते हैं, आपने देखा होगा आगे उसके टस्क निकले हुए होते हैं। तो एलिफेंट जो होता है उसके मॉडिफाइड जो हैं वो टीथ जो हैं आगे चलकर उसके मॉडिफाइड हो जाते हैं, जो कि किस में बदल जाते हैं, आपके टस्क में बदल जाते हैं। लायन जो होता है वो सेंसिटिव होता है, एकदम से सूंघने की जो प्रबलता होती है उसकी बहुत हाई होती है। तो इस तरह से मैच द फॉलोइंग करके एक क्वेश्चन आपका यहाँ से भी बना था। उसके बाद देखिए जो केमिकल चेंज है, यहाँ से क्वेश्चन बना था which is not chemical change, यहाँ पर कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है, इन चार ऑप्शन में से बताना था। तो देखिए ये जो क्रिस्टलाइजेशन है ये आपका रासायनिक परिवर्तन नहीं है, ये आपका फिजिकल चेंज है, भौतिक परिवर्तन है। क्योंकि फिजिकल चेंज क्रिस्टलाइजेशन में हम पढ़ते हैं, ये एनसीईआरटी में कहीं पढ़ाया है मैंने अच्छे से। क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है कि जब पानी में क्या करते जाते हैं हम सॉल्ट ऐड करते चले जाते हैं, इतना ऐड करते हैं कि उसमें फर्दर सॉल्ट ऐड ही नहीं हो पाता, तो उसके क्रिस्टल बन जाते हैं, है ना। तो वो क्रिस्टलाइजेशन का प्रोसेस है। इसमें हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ उसको परिवर्तन कर रहे हैं, तो वो फिजिकल के अंदर आता है, भौतिक परिवर्तन में आता है। तो ये यहाँ पर केमिकल चेंज नहीं होगा। बाकी रेस्पिरेशन में पूरा आप ऑक्सीजन ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, लेकिन बाहर जो है कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ज़्यादा फॉर्म में होकर निकलती है, पूरी एक अभिक्रिया होती है, सेम ऐसी डाइजेशन में होती है, फोटोसिंथेसिस में भी पूरी एक रिएक्शन होती है। तो ये तीनों आपके केमिकल चेंज हैं, लेकिन क्रिस्टलाइजेशन जो है याद रखेंगे वो क्रिस्टलीकरण ये जो होता है ये आपका भौतिक परिवर्तन है, आपका फिजिकल चेंज होता है और ये रिवर्सिबल होता है, इसको बदला जा सकता है, ठीक है। <clears throat> तो ये भी याद रखेंगे, इस तरह का क्वेश्चन था। देखिए उसके बाद एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बना था कि which seed of flower is not pollinated by wind. देखिए जिसमें क्या आपने देखा होगा फूलों में पोलन ग्रेन्स होते हैं, ये जो पोलन ग्रेन्स होते हैं जब हवा चलती है तो ये उड़ के चले जाते हैं, दूसरे पौधों पर गिर जाते हैं, दूसरे फूलों में चले जाते हैं, जिससे क्या होता है गिर जाते हैं तो नए फूल जो हैं वहाँ पर या नए पौधे जो हैं वो उग जाते हैं। तो ये पॉलिनेशन बाय विंड होता है, हवा के माध्यम से पोलन ग्रेन का जो उड़ना होता है। तो ये हमें बार्ले, राइस, कॉर्न जो सीरल्स वाले होते हैं, राइस, कॉर्न, आपका वीट हो गया, ये जो होंगे इनमें ये हमें पॉलिनेशन बाय विंड जो है हवा के माध्यम से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर कोई क्वेश्चन बना था कि कौन से में आपका पॉलिनेशन बाय विंड नहीं होगा, अगर उसमें मेज़ था तो वहाँ पर वो आंसर हो जाता, उसमें विंड के माध्यम से नहीं होता। जैसे सनफ्लावर में इंसेक्ट जो होती है वो पोलन ग्रेन को लेकर जाती है, तो हवा के माध्यम से जो पोलन ग्रेन उड़ते हैं, जैसे आपने एक पौधा देखा होगा बचपन में हम खेला करते थे, उस पर वाइट वाइट से फर लगे होते थे, जैसे फूंक मारते थे वो सारे उड़ जाते थे, तो वो होता है आपका पॉलिनेशन बाय विंड। तो उसमें फूंक मारने से वो पोलन ग्रेन्स जो हैं वो उड़ गए, ठीक है। शायद डेंड्रेलियन बोलते थे उस पौधे का नाम, क्या होता है डेंड्रेलियन, उस फ्लावर का नाम, जिसमें क्या होता है फूंक मारते हैं सारे पोलन ग्रेन जो हैं वो उड़ जाती हैं। तो इस तरह का एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बना था। उसके बाद आपका यूनिसेक्सुअल प्लांट या फ्लावर कौन से होते हैं। देखिए जो यूनिसेक्सुअल होते हैं उनका मतलब क्या होता है, उनमें या तो खाली मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होंगे या फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होंगे, कोई एक ही होगा, तो वो यूनिसेक्सुअल होते हैं। और बाई देखिए यहाँ पर यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल के मैंने आपको सारे एग्जाम्पल भी दे दिए हैं ताकि आगे अगर कोई बने तो आप यहाँ पर कर पाएँ। तो याद रखेंगे यूनिसेक्सुअल प्लांट या फ्लावर क्या है, जिसमें मेल या फीमेल में से ही कोई एक रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, तो <clears throat> वो आपके यूनिसेलुलर होते हैं। जिसमें एग्जाम्पल हो गया आपका पपाया, याद रखेंगे ये पपाया जो है यही यहाँ पर टिक हो जाता, यही यूनिसेलुलर फ्लावर है या प्लांट है। बाकी सारे जो हैं ये आपके बाइसेक्सुअल फ्लावर हैं, रोज़, जैस्मीन, फर्न, ये सारे के सारे बाइसेक्सुअल होते हैं। इनमें मेल और फीमेल दोनों जो पार्ट हैं फ्लावर में वो देखने को मिलते हैं, मेल भी और फीमेल भी। जैसे लिली, रोज़, सनफ्लावर, ट्यूलिप है ना, मस्टर्ड, ये आप याद रखेंगे इंपॉर्टेंट, हिबिस्कस हो गया, ये सारे के सारे आपके बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं जिसमें मेल और फीमेल दोनों होते हैं। लेकिन यूनिसेक्सुअल वो होते हैं जिसमें खाली एक ही होगा, या तो मेल पार्ट होगा या आपका फीमेल पार्ट होगा। जैसे कोकोनट का फ्लावर, पपाया हो गया, वाटरमेलन हो गया, कुकुम्बर हो गया, याद रखेंगे इंपॉर्टेंट है पपाया, वाटरमेलन और कुकुम्बर। तो इस वाले ऑप्शन में आपका पपाया ही ठीक होता है, ये आपका यूनिसेलुलर फ्लावर जो है वो होता है। <clears throat> उसके बाद ये पूछा गया था कि डायलिसिस, डायलिसिस किस सिस्टम से रिलेट करता है। देखिए सर्कुलेटरी सिस्टम से नहीं करता, रेस्पिरेशन से नहीं करता, एक्सक्रीटरी सिस्टम। जब हम एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ते हैं एनसीईआरटी में तो वहाँ पर जिक्र होता है हमारी किडनी का, उसमें पूरा पूरा दे रखा है कि कैसे किडनी होती हैं, फिर आपके you, ureter tubes होते हैं, है ना, यूरेटर ट्यूब्स होते हैं, फिर आपका यूरेथ्रा होता है, जो जो ओपनिंग होती है जहाँ से बाहर होकर आपका यूरिन निकल जाता है, ये यूरिनरी ब्लैडर होता है, फिर यूरेथ्रा सबसे लास्ट में होता है, ठीक है। तो इस तरह का पूरा सिस्टम फिल्ट्रेशन का जो काम होता है वो एक्सक्रीशन सिस्टम में हम पढ़ते हैं, तो डायलिसिस का कनेक्शन आपका एक्सक्रीशन सिस्टम से हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन आपका जो था एग्जाम में बना था। उसके अलावा अभी भी अगर जिनके एग्जाम फरवरी में है उनको नोट्स परचेज करने हैं, N C E R T six seven eight का कंप्लीट समरी आपको मिलेगी, खुद सेल्फ से मैंने बनाई है एनसीईआरटी से पढ़कर बायलिंगुअल लैंग्वेज में। और ये नोट्स इतने बेनिफिशियल हैं, जब आप K V S P R T में ई वी एस वाला सेक्शन जब सॉल्व करेंगे तो वहाँ पक्का जो बच्चों ने ये वाले 32 क्लासेस पढ़ी हैं या नोट्स लिए हैं उनको वहाँ 7 से 8 क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि ई वी एस के सेक्शन में साइंस आएगी hundred percent fifth to eighth की, ये याद रखेंगे। तो आगे अभी भी कोई अगर नोट परचेज करना चाहते हैं तो वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ में एनसीईआरटी की कंप्लीट सिक्स सेवन एट के नोट्स मिलेंगे, टेन इंपॉर्टेंट क्लासेस जो कराई हैं उनकी पीडीएफ और 2021 के सारे कंटेंट और पेडागोजी के क्वेश्चन जो हैं विद आंसर्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं और क्वेश्चन कैसे बने हैं आपके एग्जाम में। फिर आपका ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड सर्कुलेशन का जो पूरा सिस्टम है, कैसे आपका जो ऑक्सीजनेटेड रक्त होता है पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम में परि परिसंचरण तंत्र जो होता है उसमें कैसे कार्य करता है। देखिए सबसे पहले लंग्स होते हैं, लंग्स से जो है जो आपका रक्त होता है वो पल्मोनरी वेन्स के माध्यम से आपके हार्ट में आता है। देखिए ये जो पल्मोनरी वेन है, वेन जो होती है शिरा, अब आप कहेंगे जो शिरा होती हैं वो तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लाती हैं, लेकिन ये जो पल्मोनरी वेन होती है ये लंग से हार्ट तक, देखिए जब जो वो नलियां जो हार्ट तक पहुंचाती हैं रक्त को, वो वेन्स का काम होता है, याद रखेंगे हमेशा शिरा करती हैं वो काम। तो लंग से हार्ट तक पहुंचा रही है कौन सी, पल्मोनरी वेन। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, इसमें ऑक्सीजन वाला ब्लड होता है जो हमारे हार्ट तक जाता है, पल्मोनरी वेन उसको लेकर जाती है हार्ट तक। फिर आर्टरीज क्या करती हैं, उसी रक्त को हमारे डिफरेंट बॉडी पार्ट तक लेकर जाती हैं। फिर उसके बाद जो शिराएँ होती हैं वो वापस हमारे हार्ट तक उसको लेकर आती हैं। तो हार्ट में लाने का काम कौन करती हैं, वेन्स करती हैं, शिराएँ करती हैं। और हार्ट से ले जाने का काम कौन करती हैं, वो आर्टरी करती हैं, वो आपकी धमनियाँ करती हैं। तो याद रखेंगे सबसे पहले लंग्स आता है, लंग्स से जो है आपका रक्त जो है पल्मोनरी वेन के माध्यम से हार्ट तक आता है। फिर हार्ट से जो आपका रक्त है वो आपकी आर्टरीज के माध्यम से बॉडी पार्ट में जाता है। फिर वो वापस आपके कहाँ तक, वेन के थ्रू, आपकी शिराओं के थ्रू वापस आपके हार्ट के अंदर आ जाता है। और पल्मोनरी आर्टरी जो है वो उसको वापस कहाँ पर लेकर जाती है, हमारे लंग्स में जो है वो वापस ले जाती है।
तो ले जाने का काम जो करती हैं वो हमेशा आर्टरी करती हैं, धमनियाँ करती हैं। लाने का, हार्ट तक लाने का काम कौन करती हैं? वो आपकी वेन्स करती हैं, आपकी शिराएँ करती हैं। तो याद रखेंगे ये जो पल्मोनरी आर्टरी होती है इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, और ये जो पल्मोनरी वेन होती है, पल्मोनरी शिरा होती है, इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। जबकि जो नॉर्मल वेन्स होती हैं उनमें हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जो है वो होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। सब अच्छे से बता दिया। तो कुछ इस तरह का क्वेश्चन पूरा आपका सिस्टम पूछा गया था कि कैसे आपका जो रक्त है वो इस तरह से पूरा पंप करता है, <clears throat> हार्ट से होते हुए किस तरह से पूरा आता है और जाता है। उसके बाद ये वाली रिएक्शन से भी क्वेश्चन था, ये बहुत बार बताइए। सल्फर, सल्फर क्या है आपका? नॉन मेटल है। पहली बात तो याद रखेंगे ये आपका अधातु है। जब ये नॉन मेटल है तो जो नॉन मेटल के ऑक्साइड्स होते हैं वो कैसे होते हैं? वो आपके एसिडिक होते हैं, अम्लीय होते हैं। और जो अम्लीय होते हैं वो क्या करते हैं? वो नीले को लाल कर देते हैं, याद रखेंगे। तो सल्फर की रिएक्शन ऑक्सीजन से हुई, आपका सल्फर डाइऑक्साइड बन गया। और जब सल्फर डाइऑक्साइड की रिएक्शन आपकी पानी के साथ होती है तो आपका सल्फ्यूरस एसिड बनता है, H two S O three बनता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, सल्फ्यूरस एसिड वहाँ पर बनता है। और ये जो सल्फ्यूरस एसिड है ये आपका, क्योंकि सल ये क्या है, एसिड है, सीधी सी बात है, एसिडिक नेचर है यहाँ पर, तो ये क्या करेगा, लिटमस पत्र में जो लिटमस पत्र है उसको नीले को लाल वहाँ पर कर देगा। तो इस तरह का क्वेश्चन था। परकुलेशन रेट, परकुलेशन रेट से एक Numeric आपका देखने को मिल सकता है एग्जाम में। देखिए याद रखेंगे परकुलेशन रेट हम सॉइल में पढ़ते हैं, ठीक है, पानी निकलने की दर है ना, परकुलेशन रेट क्या है, पानी निकलने की दर। तो उसमें क्या फॉर्मूला होता है, अमाउंट ऑफ वाटर जो कि आपका एमएल में होगा और परकुलेशन टाइम जो कि आपका मिनट में होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसा बनेगा वो मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ। देखिए ये है आपका question. For a certain sample it took twenty minute for two hundred M L to percolate, so what will be the rate of percolation. तो रेट ऑफ परकुलेशन क्या होगा, तो रेट ऑफ परकुलेशन का सिंपल फार्मूला होता है अमाउंट ऑफ वाटर, कितना वाटर दिया क्वेश्चन में, 200 एम एल जो है वो वाटर दिया, और वो कितने टाइम में है, 20 मिनट में, तो 20 मिनट से इसकी डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पर आंसर कितना आ गया, 10 एम एल पर मिनट, ये आपका आंसर हो गया। सिंपल याद रखेंगे, ये फॉर्मूला है परकुलेशन रेट का निकालने का सॉइल में, अमाउंट ऑफ वाटर बटे अमाउंट ऑफ वाटर एम एल में ऊपर आता है और परकुलेशन टाइम नीचे आता है। उससे रिलेटेड Numeric भी मैंने आपको ये सॉल्व करा दिया है, तो ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। उसके अलावा ये क्वेश्चन बना था, टू प्लेन मिरर के बीच में कॉइन रखा है तो कितनी नंबर ऑफ इमेज बनेंगी। अब वहाँ पर एंगल दिया होगा, सेम अभी पीछे जैसे कराया था, तो इस तरह का क्वेश्चन हो गया। उसके बाद ये पूछा था सिल्क प्रोडक्शन, सिल्क प्रोडक्शन से रिलेट कौन से ऑप्शन करते हैं, तो वो ऑप्शन वहाँ पर सही होते हैं सेरीकल्चर और मोरीकल्चर। ये दोनों के दोनों सेरीकल्चर और मोरीकल्चर जो हैं ये आपके सिल्क प्रोडक्शन से ही रिलेट करते हैं। सेरीकल्चर क्या होता है, जब हम सिल्क वॉर्म की टेक केयर करते हैं, जिससे हमें जो कच्चा सिल्क है जो ककून से प्राप्त होता है, वो पूरा प्रोसेस में जो हमें सिल्क मिल रहा है, रॉ मटेरियल मिल रहा है, जो हमें फाइबर मिल रहा है सिल्क वॉर्म से, वो आपका क्या है, वो आपका सेरीकल्चर है।
और मोरी कल्चर क्या होता है? Moriculture is the cultivation of mulberry plant in order to feed silk worm. जो सिल्क वॉर्म है उनको खाने के लिए, है ना, उनको खा के ताकि वो मोटे हो जाएं, इस तरह से फर्दर प्रोसेस जब वो आगे करेंगे तो उसमें जो मलबरी प्लांट का हम कल्टीवेशन कर रहे हैं सिल्क वॉर्म को फीड कराने के लिए, खिलाने के लिए, तो वो आपका क्या होता है, वो मोरी कल्चर होता है। तो सेरीकल्चर और मोरी कल्चर दोनों के दोनों आपके सिल्क प्रोडक्शन से रिलेट करेंगे। ये क्वेश्चन था आपका। फिर देखिए केमिकल चेंजेस है, ये सत्ताईस तारीख का क्वेश्चन होगा और ये अट्ठाईस में है, जो पीछे बताया था कि which is not a chemical change, कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है। देखिए डाइजेशन ऑफ फूड पूरी प्रक्रिया चलती है, खाना जो है कैसे फैटी एसिड में और फर्दर आपका अमीनो एसिड में, इन सब में बदल जाता है, शुगर में कन्वर्ट होता है, तो पूरा एक केमिकल रिएक्शन वहाँ पर होती है। फर्मेंटेशन में भी आपकी एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, अवायवीय श्वसन के माध्यम से पूरी अभिक्रिया होती है, है ना, अल्कोहल वहाँ पर बनता है, तो ये भी आपका केमिकल चेंज है। पाश्चराइजेशन, ये आपका केमिकल चेंज नहीं होगा, ये आपका भौतिक परिवर्तन है, आपका फिजिकल चेंज है, क्योंकि पाश्चराइजेशन में क्या होता है, हम 72 से 75 डिग्री पर 15 से या 20, 15 सेकंड या 20 सेकंड के बीच में हम क्या करते हैं, दूध को गर्म करते हैं। 72 डिग्री पर 15 सेकंड के लिए दूध पर दूध को गर्म करना या 63 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए दूध को गर्म करना, ये दो तरीके से हम दूध को क्या करते हैं, गर्म करते हैं, ताकि हम लंबे समय तक उसे आ, क्या कहते हैं, प्रोटेक्ट कर कर रख सकें। तो वो पाश्चराइजेशन है। इसमें सिर्फ एक क्या हो रहा है, सिंपल दूध को गर्म ही कर रहे हैं टेम्परेचर पर, जैसे 72 डिग्री पर 15 सेकंड के लिए, तो ये आपका फिजिकल चेंज है, भौतिक परिवर्तन है, तो यही यहाँ पर केमिकल चेंज नहीं होगा। इस तरह का क्वेश्चन था। फिर एक क्वेश्चन ये था, why sodium is not kept in open air. तो बहुत सिंपल है, बहुत बार बताया, सोडियम जो कि आपका एक धातु है, बहुत ही रिएक्टिव होता है, इसकी ये जल और हवा से बहुत जल्दी अभिक्रिया करता है सोडियम और पोटाशियम, इसीलिए इनको कैरोसिन के तेल में डुबो कर रखा जाता है। ये क्वेश्चन बना था। फिर एक क्वेश्चन देखिए, बिल्कुल एज इट इज़ ऐसे ही बना था, राइजोबियम, राइजोबियम बैक्टीरिया के बारे में हम पढ़ते हैं, ये नाइट्रोजन के फिक्सेशन में, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में सॉइल बैक्टीरिया जो है ये पाया जाता है। कहाँ पर? In the root nodule of pulses. जो लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं, जैसे पल्सेस, पी, मटर का पौधा, ये सब क्या है, ये आपके लेग्यूमिनस प्लांट हैं। तो इनकी जड़ों में, रूट नोड्यूल्स में पाए जाते हैं क्या, आपके राइजोबियम बैक्टीरिया। तो ये पेड़ों की जड़ों में पाए जाते हैं आपके राइजोबियम बैक्टीरियम। तो ये राइजोबियम बैक्टीरिया और ये जो लेग्यूमिनस प्लांट हैं आपके, जैसे पल्सेस वगैरह हो गए, मटर का पौधा हो गया, तो इन दोनों के बीच का रिलेशन कैसा होता है, कैसा रिलेशनशिप होता है इनके बीच में, तो इनके बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। ये राइजोबियम बैक्टीरिया क्या करता है, नाइट्रोजन प्रदान करने में मदद करता है पौधों को, और बदले में ये पौधों से जो है भोजन प्राप्त करता है, उनके न्यूट्रिएंट्स लेता है। तो ये दोनों आपस में सिम्बायोटिक रिलेशन जी, सॉरी, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप जो है वो आपस में क्या है यहाँ पर शेयर करते हैं। चार ऑप्शन दिए होंगे कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप या पैरासिट पैरासाइट हैं, ये क्या हैं, तो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप वहाँ पर आपका सही आंसर। देखिए इसके बाद एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये बना था कि increasing order of energy efficiency, ये किसमें जो एनर्जी है वो सबसे ज़्यादा इफिशिएंट होती है, सबसे कम एनर्जी जो है वहाँ पर वेस्ट होती है। इस तरह से चार ऑप्शन दिए थे ये। देखिए इनकैंडेसेंट लाइट बल्ब जो होती हैं, ये पुराने ज़माने के बल्ब होते थे, मोटे वाले जिनमें येलो कलर की लाइट जलती थी, तो ये इनकैंडेसेंट बल्ब लाइट बल्ब होते थे, ये बहुत सारे एनर्जी जो है कंज्यूम करते थे, ये सबसे कम एनर्जी इफिशिएंट होते थे, तो ये सबसे कम एनर्जी इफिशिएंट होंगे। उसके बाद ट्यूबलाइट आ जाएगी, फिर उसके बाद सी एफ एल आए, और अब जो यूज़ होते हैं वो एल ई डी बल्ब होते हैं। क्यों यूज़ होते हैं एल ई डी बल्ब? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा एनर्जी इफिशिएंट होते हैं, सबसे कम जो है इनमें एनर्जी का वेस्टेज होता है। तो इस तरह से क्वेश्चन जो है आपका देखने को मिला। तो ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको बताए और आगे ज़रूर यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। तो परकुलेशन रेट का क्वेश्चन हो, चाहे मिरर के क्वेश्चन हो कि नंबर ऑफ इमेज कितनी बनेंगी, और बाकी सारा जो भी है वो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल से बने रहें।